Hello guys, MS TECHNICAL STUDY CENTER में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक और नया वीडियो लेकर के आया हूँ और जो निम्मी सिम्मी से related diesel theory, motor mechanic, tractor mechanic एवं रेलवे, आरआरबी एग्ज़ाम और अन्य डीजल से संबंधित होने वाली सभी एग्ज़ाम में आने वाले क्वेश्चन हैं और बहुत ही अच्छे क्वेश्चन हैं और आज हम उनके बारे में जानेंगे कि तो शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है, what is the advantage of C R D I systems. C R D I प्रणाली का क्या लाभ है? तो सबसे पहले देखिए कि सी आर डी आई प्रणाली जब आई है तो उससे पच्चीस प्रतिशत जो शक्ति है ज़्यादा उसने पावर ज़्यादा विकसित होती है, इसके लिए इसको लाया गया है। सी आर डी आई क्या है? Common rail direct injection system है। दूसरा क्वेश्चन है, which is the feed system reduce the above fifty percent unburnt hydrocarbon, यानी पचास प्रतिशत असंतृप्त हाइड्रोकार्बन के ऊपर कौन सी फीड प्रणाली कम हो जाती है? तो इसका आंसर है इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल सिस्टम। कौन सा है? इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल सिस्टम, यानी इलेक्ट्रिक नियंत्रण प्रणाली है। दूसरा, तीसरा क्वेश्चन है, which electronics device control the engine system. Engine प्रणाली को कौन सा इलेक्ट्रॉनिक उपकरण नियंत्रित करता है? आंसर है इसका ईसीएम, यानी ईसीएम इसको कंट्रोल करता है इंजन प्रणाली को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in CRDI engine fuel system where the excessive fuel return. CRDI engine ईंधन प्रणाली में अत्यधिक ईंधन कहाँ लौटता है? यानी सीआरडीआई प्रणाली के अंदर जो ज़्यादा तेल जो आ जाता है वो वापस कहाँ पे आता है? तो अभी मैंने बताया सीआरडीआई, सीआरडीआई का मतलब होता है कॉमन रेल डायरेक्ट इंजेक्शन होता है। तो इसका आंसर है कि ईंधन टैंक पर लौटता है, return to the fuel tank. चाहे कोई सी भी प्रणाली हो, जो अतिरिक्त तेल आता है तो फ्यूल पंप के अंदर एक रिटर्न पाइप भी होता है और वो वापस है इंजेक्टर से जाने के बाद में, और वो तेल कहाँ लौट के आता है? वापस फ्यूल टैंक के अंदर ही आता है। तो इसका आंसर कौन सा है? Return fuel tank. Next question है, what is the function of heater plug. Heater plug का कार्य क्या होता है? तो सबसे पहले आप जानेंगे हीटर प्लग क्यों लगाया जाता है, क्योंकि जैसे बर्फीले क्षेत्र हैं तो वहाँ पे गाड़ियों को सर्दी के टाइम पे स्टार्ट करने में बहुत समस्या आती है, इसके लिए उसका हीटर प्लग का उपयोग किया जाता है। तो इसका आंसर क्या रहेगा? Answer B, warm of the combustion chamber, दहन कक्ष को गर्म करने के लिए उसका उपयोग किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है why fuel filter is initial in diesel engine. Diesel engine में ईंधन फिल्टर क्यों आवश्यक है, ईंधन फिल्टर क्यों लगाया जाता है डीजल इंजन के अंदर? तो आंसर इसका रहेगा बी आंसर, गंदे धुएँ को रोकने के लिए, यानी यानी जो गंदी धुआँ आएगी उसको रोकने के लिए ईंधन फिल्टर का उपयोग किया जाता है। यानी जब वो सक करेगा, सक करने के अंदर उसके अंदर डर्टी जो गंदी हवा आएगी उसको रोकने के लिए, उसको छानने के लिए उसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है how the pressure is maintaining in the high pressure pipeline of F I P. कैसे दबाव एफ आई पी की उच्च दबाव पाइपलाइनों में बनाए रख, रख, रखा जाता है, यानी किस तरीके से बनाए रखा जाता है कि हाई प्रेशर जो लाइन होती है, अभी देखिए कि फ्यूल पंप से, कहाँ से, फ्यूल पंप से और फ्यूल पंप से और इंजेक्टर के अंदर तो प्रेशर के साथ जो जाता है, तो प्रेशर किस तरीके से बनता है और किसके द्वारा बनता है, तो उसका आंसर है डिलीवरी वाल्व। उसके अंदर क्या रहता है, डिलीवरी वाल्व के द्वारा उसका प्रेशर बनता है। यानी जैसे ही पंपिंग करते हैं, पंपिंग करने के बाद डिलीवरी वाल्व है उसके अंदर एक बहुत छोटा छेद होता है और वो इतना प्रेशर से, अभी आप दबाव करोगे और मार्ग छोटा रहेगा तो प्रेशर के साथ आगे जाएगा, तो उसको क्या बोलते हैं, डिलीवरी वाल्व बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है how much maximum fuel pressure developed in fuel injection pump. ईंधन इंजेक्शन पंप में कितना अधिकतम दबाव विकसित होता है, यानी उसका जो दबाव है कितना प्रेशर के साथ जाता है वो कितना होता है, ये होता है 400 से 700 K G foot point second square होता, सेंटीमीटर स्क्वायर होता है। तो आंसर डी सही है इसका। नेक्स्ट है how the quantity of fuel delivery vary in running diesel engine. Diesel engine को चलाने में ईंधन वितरण की मात्रा कैसे भिन्न होती है, तो इसका आंसर है by control rack, control rack के द्वारा। यानी जब इंजन चलाया जाता है तो कंट्रोल रैक के द्वारा आप उसको कम ज़्यादा ईंधन की मात्रा को कम कर सकते हो, बढ़ा सकते हैं। तो जैसे कि गाड़ियों के अंदर अपन रेस बोलते हैं, रेस जो लगी रहती है वो ये कंट्रोल सिस्टम से ही जुड़ा रहता है, जिससे कि ईंधन की मात्रा को कम ज़्यादा करती रहती है। Next question, what is the purpose of glow plug in pre combustion chamber in diesel engine. Diesel engine में पूर्व दहन कक्ष में चमक प्लग का उद्देश्य क्या है, जो उसके अंदर चमक प्लग इंजन जो लगाया जाता है उसको क्यों लगाया जाता है, उसका रीजन क्या है। तो देखिए आंसर है दहन शुरू करना, यानी इनिशिएटिंग कंबशन चैम्बर, यानी दहन होने से पहले ही उसको शुरू करना, इसके लिए उसको चमक प्लग का लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the purpose overflow valve in fuel filter. ईंधन फिल्टर में प्रभाव वाल्व पर उद्देश्य क्या है, क्यों लगाया जाता है, उसका रीजन क्या है, पर्पज क्या है उसका फ्लो वाल्व का। तो आंसर इसका रहेगा, क्या रीजन है इसका, ईंधन टैंक में अतिरिक्त डीजल वापस भेजने के लिए लगाया जाता है, to send back excess diesel for और to fuel tank. Next, why bubbles are provided in the fuel tank. ईंधन टैंक में बफल क्यों प्रदान किए जाते हैं, बफल क्यों लगाए जाते हैं ईंधन टैंक के अंदर, तो उसका रीज़न क्या है, टैंक में ईंधन की कमी को कम करे, minimise the selling of fuel in tank के लिए लगाया जाता है। बफल क्यों प्रदान किए जाते हैं, यानी जो टैंक के अंदर, तो आंसर इसका ए राइट है। Next, why an auxiliary spray hole provided in the Pentax nozzle. Pentax nozzle में एक सहायक स्प्रे छेद क्यों प्रदान किया जाता है? आंसर है इसका ठंड की स्थिति में आसान शुरुआत में सहायता करना, यानी to assist easy starting under cold condition, यानी ठंड सर्दी के टाइम पे, किसके टाइम पे, कोल्ड के टाइम पे, और उसको स्टार्ट करना आसान होता है, इसके लिए उसके अंदर पिंटल हॉल में स्प्रे छेद लगा बनाया जाता है। Which nozzle having an auxiliary spray hole with minimum hole, मुख छिद्र के साथ एक सहायक स्प्रे छेद वाला कौन सा नोजल होता है मुख हॉल के साथ में, तो उसको कौन सा बोल देंगे अपन, पिंटेक्स नोजल बोलते हैं। कौन सा बोलते हैं, पिंटेक्स नोजल बोलते हैं। Which is type of fuel system has in pressure oil pump and diesel engine. Diesel engine में किस प्रकार की ईंधन प्रणाली उच्च दबाव का तेल पंप होता है, कौन सा प्रकार का जो तेल पंप उसके अंदर उपयोग किया जाता है डीजल के अंदर, तो इसका आंसर है C R D I fuel system, जो अभी नया है वो सी आर डी आई उपयोग किया जाता है, कॉमन रेल डायरेक्ट इंजेक्शन जिसको बोलते हैं। Next, which is the control the minimum and maximum speed of the diesel engine. Diesel engine की न्यूनतम और अधिकतम गति को कौन सा नियंत्रित करता है, तो अभी मैंने आपको बताया गवर्नर के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है, गवर्नर के द्वारा किया जाता है। How much time taken to given signals to E C M after ignition switch on. Ignition switch on करने के बाद ई सी एम को सिग्नल देने, सिग्नल देने के में कितना समय लगता है, तो देखिए ये इलेक्ट्रिक पार्ट्स है, तो कैसे देते हैं इसको, टू सेकंड के अंदर ही वो सिग्नल दे देता है। कितने दे देता है, इग्निशन के लिए मात्र टू सेकंड के अंदर दे देता है।
Next, what is the effect of detonation occurs in diesel engine. Diesel engine में विस्फोटक का क्या प्रभाव होता है? तो आंसर इसका है इंजन में खनकती आवाज़। डेटोनेशन का मतलब होता है खनकती आवाज़। काफ़ी बार आपने देखा होगा बाइक को चलते हुए और वो बहुत तेज़ आवाज़ करती है, तो वही डेटोनेशन है, है ना। तो समय से पहले फ्यूल का जल जाना, तो वो डेटोनेशन नॉकिंग होती है। इसके बाद नेक्स्ट है where the air starting system is used. Air starting system का उपयोग कहाँ किया जाता है? अब देखिए कहाँ किया जाता है, मरीन के अंदर किया जाता है। एयर स्टार्टिंग सिस्टम का उपयोग कहाँ किया जाता है? मरीन जो इंजन है समुद्र के अंदर चलते हैं उसके अंदर ये किया जाता है। Next, which is automotive engine is cranked through hydraulic system. Hydraulic प्रणाली के माध्यम से किस ऑटोमेटिक इंजन का क्रैंक किया जाता है? हाइड्रोलिक सिस्टम से किसके इंजन को स्टार्ट किया जाता है? तो ये मरीन के इंजन को हाइड्रोलिक सिस्टम से ही किया जाता है। बाकी तो सब क्रैंकिंग होते हैं बैटरी की सहायता से और स्टार्टर मोटर से क्रैंक होते हैं, लेकिन ये किसकी सहायता से होता है? ऑटोमेटिक मरीन के द्वारा। मरीन का जो इंजन है हाइड्रोलिक प्रणाली से होता है। Which system and accumulator is used. किस सिस्टम में एक सहायक का उपयोग किया जाता है? तो कौन सा है वो? स्टार्टिंग सिस्टम। कौन सा है एक्यूमुलेटर जो किया जाता है वो starting system. Which is the commonly use on cooling medium in the marine engine. Marine engine में सामान्य प्रयुक्त शीतलन माध्यम कौन सा होता है? शीतलन या ठंडा करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो समुद्र का पानी का उपयोग किया जाता है, क्योंकि समुद्र में रहता है और ठंडा करने के लिए समुद्र का ही पानी उपयोग किया जाता है। Next, which is the fuel system adopted in the modern marine engine. आधुनिक समुद्री इंजनों में कौन सी ईंधन प्रणाली अपनाई जाती है? तो देखो उसमें भी सी आर डी आई और सी आर डी आई ही उपयोग की जाती है। आधुनिक जो अभी लेटेस्ट जो इंजन आ रहे हैं सब में C R D I common rail direct injection होता है। Next, what is the what is the type of drive. Drive का प्रकार क्या है? तो यहाँ पे ये जो ड्राइव है ये चित्र से देख करके आपको बताना है कौन से ड्राइव है। तो आंसर इसका क्या रहेगा? डबल डिडक्शन, डबल रिडक्शन। तो आंसर इसका डबल रिडक्शन रहेगा, C answer. Next, name the type of transmission device. कौन सी ट्रांसमिशन डिवाइस है इसका देख करके बताना है, तो इसका नाम आपको बताना है। तो इसका आंसर क्या है? द्रव युग्मक बोलते हैं इसको। कौन से क्या बोलते हैं? द्रव युग्मक, फ्लड कपलिंग बोलते हैं। Next, what is the name of engine. Engine का नाम क्या है? इससे पहले मेरा वीडियो है उसमें भी मैं इस इंजन का आपको नाम पहले भी बता चुका हूँ, तो बताइए कौन सा नाम है इसका। तो क्या रहेगा इसका आंसर? अपोजिट पिस्टन इंजन बोलते हैं, क्योंकि देखिए यहाँ पे ये पिस्टन और इसके अपोजिट ये पिस्टन है, ये पिस्टन अपोजिट है, तो इसको कौन सा इंजन बोलेंगे? अपोजिट, अपोजिट पिस्टन इंजन बोलते हैं। तो आंसर बी इसका राइट है। Next, which is the automotive engine, automotive engine in propelling by auxiliary engine. सहायक इंजन को प्रोपेलिंग में कौन सा ऑटोमोटिव इंजन है? तो कौन सा है इसके अंदर? आंसर मरीन इंजन ही होगा। क्या होगा? Marine engine. Next, which is the device used to the transmit the rotary motion in marine engine. समुद्री इंजन में रोटरी गति संचालित करने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? रोटरी इंजन है ना, घूम घूर्णन को करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो आंसर उसका क्या रहेगा? हाइड्रोलिक, हाइड्रोलिक युग्मक का उपयोग किया जाता है। किसका किया जाता है? रोटरी करने के लिए हाइड्रोलिक युग्मक का उपयोग किया जाता है। तो आंसर डी राइट है। देखो, द्रव युग्मक जिसे हाइड्रोलिक युग्मक के रूप में भी जाना जाता है, एक हाइड्रोडायनेमिक तंत्र है जिसका उपयोग संचरण द्रव के माध्यम से घूर्णी बल को एक शाफ्ट से दूसरे शाफ्ट में स्थानांतरित करते हैं। एक शाफ्ट से दूसरे शाफ्ट में स्थानांतरित किया जाता है, अम, करने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग वाहन ट्रांसमिशन सिस्टम या समुद्री प्रणोदन या सिस्टम और पावर ट्रांसमिशन में भी किया जाता है। Next, which engine is used sea water cooling water cooled. समुद्र के पानी को ठंडा करने और पानी को ठंडा करने के लिए किस इंजन का उपयोग किया जाता है? तो कौन सा इंजन है? उसका आंसर भी मरीन इंजन, समुद्री इंजन ही बोलेंगे उसको, है ना। Next, how the fluid coupling is termed. द्रव युग्मक कैसे कहा जाता है? अभी एक चित्र के माध्यम से बताया गया था, तो क्या कहा जाता है इसको, कैसे कहा जाता है इसको युग्मक, द्रव युग्मक क्यों कहा जाता है? तो आंसर इसका क्या रहेगा कि हाइड्रोडायनेमिक डिवाइस होने के कारण। क्या है? हाइड्रोडायनेमिक डिवाइस होने के कारण कहा जाता है। दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is the device use the increase the torque. Torque को बढ़ाने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया गया है? तो आंसर इसका क्या रहेगा? गियर कम करने के लिए। टॉर्क बढ़ाने के लिए उसका गियर कम कर देते हैं तो टॉर्क कम हो जाता है। Thank you, फिर एक नए वीडियो के साथ मिलेंगे। धन्यवाद।